Instagram पे रील्स बनाते हो लेकिन उसका क्वालिटी अच्छे नहीं होते। घर पे बहुत बोल बोल के एक फोन देने को राजी हो गए, लेकिन समझ नहीं पा रहे हो बजट के अंदर कौन सा फोन आपके लिए अच्छा होगा। कोई बात नहीं, आपका भाई है यहाँ पे, मैं आपको बताने वाला हूँ बीस हजार के अंदर एक बेस्ट रील्स बनाने के लिए एक बेस्ट कैमरा फ़ोन आपके लिए कौन सा होंगे। मैंने तीन फ़ोन चूज़ किए थे, उसके अंदर से एक डिसाइड करके आपको बताया। तीन फ़ोन के अंदर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे देखकर एक फ़ोन बेहतर लगा मुझे, मैंने इसलिए डिसाइड किया। पहले ही बता देता हूँ, ऐसा नहीं है कि ये फ़ोन सबसे बेस्ट है, इससे भी अच्छा अच्छा फ़ोन हो सकते हैं। गेमिंग के लिए अच्छा है, कुछ कुछ फ़ोन हार्डवेयर में अच्छा है, लेकिन कैमरे के मामले में ये फ़ोन काफ़ी अच्छा होगा आपके लिए। देखो, अगर आपके गोल रील्स बनाना है तो आप ये फ़ोन के साथ जा सकते हैं। ओके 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 कोई बात नहीं। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं रियलमी नाइन प्रो के बारे में। हाँ, इस फोन को मैंने क्यों चूज किया, इसके अंदर क्या खासियत है वो मैं आपको अब बताने वाला हूँ। ये फोन रिलीज हुआ था सोलह फरवरी दो हज़ार बाईस को, लगभग कुछ ही दिन पहले। एक सौ पचानवे ग्राम के ये फोन आते हैं, मतलब उतना भी हेवी नहीं है, हेवी थोड़ा बहुत है। इसके अंदर आपको I P S L C D one twenty eight Z का एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलते हैं, जो कि सिक्स पॉइंट सिक्स इंचीज के हैं, हजार अस्सी पी दो हजार चार सौ बारह पिक्सल का। मतलब आप लोग अंदाजा लगा सकते हो फोन कितना बड़ा होने वाले हैं। मेन चीज के बारे में बात करेंगे, उससे पहले इसके O S and chipset and hardware के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। यहाँ पे आपको Android twelve Android twelve Realme U I three point zero not two point zero three point zero देखने को मिलते हैं। चिपसेट आपको Qualcomm Snapdragon six ninety five five G जो कि सिक्स नैनोमीटर पर बेस्ड है। सी पी यू ऑक्टा कोर की तरफ से आते हैं। जी पी यू भी काफी कमाल के हैं। यहाँ पर एड्रीनो छह सौ दस नहीं छह सौ उन्नीस दिखने को मिलते हैं। मैंने पिछले कुछ फोन रिव्यू किया था जिसके अंदर आपको लगभग एड्रीनो छह सौ दस ही दिखते थे, लेकिन यहाँ पे आपको एड्रीनो छह सौ उन्नीस दिखने को मिलेंगे। दो वेरिएंट में ये फोन लॉन्च हुआ था, एक सौ अट्ठाईस जीबी छह जीबी रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी आठ जीबी रैम। चलिए भाई, आप बात करते हैं मेन चीज के बारे में, मतलब क्यों आप ये फोन देख रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं पीछे की कैमरे के बारे में। यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा दिखते को मिलते हैं। जो पहला कैमरा है, मतलब जो बड़ा कैमरा है, वो आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के वन पॉइंट एट एपर्चर के साथ, जो कि वाइड एंगल लेंस प्रोवाइड करते हैं सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के। सेकेंडरी कैमरा आपको एट मेगापिक्सल के टू पॉइंट टू एपर्चर के साथ अल्ट्रा वाइड लेंस प्रोवाइड करते हैं, मतलब यहाँ पे आप अल्ट्रा वाइड शूट भी ले सकते हैं। तीसरा कैमरा तीसरा कैमरा आपको दो मेगापिक्सल के टू पॉइंट फोर एपर्चर के साथ मैक्रो सेंसर प्रोवाइड करते हैं। अब अगर आप मैक्रो शूट करना चाहते हैं तो भी इस डिवाइस से कर सकते हैं। बेसिकली जो रील्स बनाते हैं उनके लिए मैक्रो शूट की ज़रूरत बहुत ही कम पड़ते हैं, क्योंकि अगर आप फेस कैम वगैरह करते हैं तो उस पर सेल्फी कैमरा या फिर आपके बैक कैमरा, मेन जो कैमरा आ, मतलब शीशे के सामने जाके आप शूट करते हैं तो उस टाइम पे ये दोनों मैटर करते हैं। वहाँ पे मैक्रो उतना ज़्यादा काम पे नहीं आते हैं। फिर भी गाइज, अगर आप रील्स बनाने के लिए ये फ़ोन ले रहे हैं तो यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल तो मिल ही रहे हैं। साथ ही साथ आइए जानते हैं सेल्फी कैमरे के बारे में, क्योंकि देखो अगर आप रील्स बनाने के लिए फ़ोन लोगे तो जाहिर सी बात है आपकी सेल्फी कैमरा अच्छा होना चाहिए। सिक्सटीन मेगापिक्सल के सिक्सटीन सोलह मेगापिक्सल के एक सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर आपको एच डी आर सपोर्टेड है, पैनोरमा सपोर्टेड है। हाँ भाई, एक चीज़ इसके अंदर नहीं है जो कि L E D flash. L E D flash इस बजट के अंदर आपको नहीं दी गई है, क्योंकि आपके कैमरा या फिर वीडियो क्वालिटी के मामले में फ़ोन चाहते हैं उतना हिचकिचाया नहीं जाए, तो इसी वजह से यहाँ पे आपको एल ई डी फ्लैश नहीं दी गई है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एच डी आर पैनोरमा वगैरह सब कुछ मिलेंगे सेल्फी पे। और दो कैमरे की एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, सेल्फी पे आप हज़ार अस्सी पी थर्टी एफ पी एस पर वीडियो शूट कर सकते हैं और बैक कैमरा पे भी आप हज़ार अस्सी पी थर्टी एफ पी एस पर वीडियो शूट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको WiFi, Bluetooth, three point five M M jack यानी हेडफोन लगाने वाला जैक, साथ ही साथ यहाँ पे आपको एन एफ सी दिखने को मिलेंगे। U S B type C O T G supported है। कमाल की चीज मुझे ये लगा इस फोन पे आपको जो फिंगरप्रिंट मिलेंगे वो साइड में माउंटेन मिलेंगे, यानी फोन के साइड में देखने को मिलेंगे। अगर बैटरी की बात करें, बैटरी काफी बड़ा है, काफी कमाल के है। लीपो की तरफ से आते हैं पांच हजार एम एच का एक नॉन रिमूवेबल बैटरी जो कि थर्टी थ्री वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है, मतलब इसके अंदर आप क्विक चार्ज भी कर सकते हैं। तीन कलर में ये फोन आते हैं, midnight black, aura green and sunrise blue. Online या फिर ऑफलाइन मार्केट आप कहीं पर भी जाओ ये फोन आपको बीस हजार के अंदर अंदर देखने को मिलेंगे। अगर आपको और भी जानकारी चाहिए या फिर फोन को बाई करना है या फिर कैसा है फोन वो देखना है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे एक लिंक मिलेंगे, वहां पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। और हाँ हाँ रुको रुको, अगर आप चाहते हैं अगर आप चाहते हैं इस बजट के अंदर मुझे दूसरा फोन भी देखना है, मतलब दूसरा फोन कैसा होगा, तो उसके लिए भी हमने डेडिकेटेड वीडियो बनाकर रखे हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाओ, फोन लिस्ट करके एक लिंक मिलेंगे, हमारे वेबसाइट के ऊपर आपको पूरा लिस्ट मिलेंगे, एक एक फोटो और वीडियो देकर एक एक करके पार्टिकुलर अलग अलग, जहां पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपके लिए कौन बजट की कौन सा फोन अच्छा होगा। और हाँ गाइस, कुछ भी हो जाए, अगर आप नए हो चैनल पे तो प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि मुझे मोटिव करो और भी अच्छे अच्छे फोन या फिर गैजेट या फिर कुछ भी आपके जो चीज़ वगैरह या फिर कुछ भी गाइस मैं लेकर अच्छे अच्छे चीज़ आपको दिखा सकूँ। और हाँ ये बता देना, आपके अगर मन में कोई बजट है, उस बजट के अंदर अगर कोई फ़ोन आप चाहते हैं तो वो कमेंट करके बता देना, हो सकता है अगले वीडियो आपकी कमेंट पे बना दे। अगर आप देखना चाहते हैं दस हज़ार के अंदर बेस्ट गेमिंग फ़ोन आपके लिए कौन सा होगा तो आप ये लेफ्ट वाला वीडियो चूज कर सकते हैं। और अगर आप अपने मनपसंद बजट के अंदर कोई भी फोन ढूंढ रहे हैं तो आप ये राइट वाला प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको भर भर के फोन के कलेक्शंस मिलेंगे। ऐसे वैसे नहीं, जो फोन अच्छे हैं उसी का कलेक्शंस यहाँ पे मिलेंगे। और बीच वाला गोल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इन फ्यूचर सारे अपडेट आपको मिल जाए।